जी, तो कंटिन्यू करते हैं हमने जहाँ छोड़ा। हम बात कर रहे थे, हम अकाउंट्स ओवरव्यू देख चुके थे, कैंपेन्स को देख चुके थे और इसके बाद एड्स रिपोर्टिंग में आए थे। ऑडियंसेस में आपको दिखा दूं ज़रा। ऑडियंस एक तो होता है कि हम जाके लाइव क्रिएट करते हैं अपनी ऑडियंस को। जब भी हमने ऐड ऑन करना है तो हम वहाँ जाके अपनी ऑडियंस बनाते हैं कि इस ऐड के को ऑन करने के लिए या इसको टारगेट करने के लिए हमारा जो भी क्लाइंट है, कस्टमर है या अपना ऐड चला रहे हैं, तो कौन लोग हैं जिन्हें हमने टारगेट करना है, कौन हमारी पोटेंशियल ऑडियंस हैं। उसको आप जाके उस वक्त फ्रेश भी बना सकते हैं और जिस तरह से यहाँ पे ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको सेव ऑडियंस भी कर सकते हैं। मेरे पास ये देखें, एक दो तीन और चार, ये चार ऑडियंसेस मेरे पास सेव हैं। और इनकी ये देखें, इन पे फिल्टर्स भी आप अप्लाई करके स्टेटस के अकॉर्डिंग, टाइप के अकॉर्डिंग, अवेलेबिलिटी, सोर्स के अकॉर्डिंग इनको बना सकते हैं। और बनाने का तरीका क्या है, आप क्रिएट ऑडियंस पे जाएंगे, अब वो आपको बताएंगे कस्टम ऑडियंस, यानी कि जो आपने फ्रेश बनानी है। कस्टम ऑडियंस वो होती है जो आपकी या आपके क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के मुताबिक होती है, ठीक है, कि आप उसमें जो भी चाहें करेक्टरिस्टिक्स डाल सकते हैं, जो भी फीचर चाहें उसके हिट करना या टारगेट करना वो आप ऐड कर सकते हैं। वो किसी भी किस्म के हो सकते हैं। वो अगर कोई दुनिया में पहले नहीं भी उस तरह की ऑडियंस को टारगेट कर रहा तो आप एक नई बना के उसको कस्टम अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक आप ऑडियंस को बना के उनको टारगेट कर सकते हैं। लुक अलाइक ऑडियंस क्या होती है, अच्छा लिखा भी आ रहा है यहाँ पे कि लुक अलाइक का मतलब ये है कि एक सेट ऑफ ऑडियंस आपका पहले है जिनके करेक्टरिस्टिक्स आपको पता है कि ये ये हैं, और आप Facebook को कहें कि इनके जैसे ही इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को, उसमें इंटरेस्ट, बिहेवियर और डेमोग्राफिक्स तीनों चीज़ें आ जाएंगी। ये तीनों चीज़ें रखने वाले इनके जैसे और लोग ढूंढें और उनको उनकी एक लिस्ट बना के मुझे दें जिनके इंटरेस्ट इन लोगों के जैसे हों जो मेरी पहले ऑडियंस है, जो मेरी पहले टारगेट ऑडियंस है। तो आपको वो ब्रॉड करते हुए आपके ही मुल्क से या ग्लोबली कहीं से भी जहाँ भी आप टारगेट करना चाहते हैं आप बताएं, तो वो आपको लुक अलाइक ऑडियंस बना के दे देगा कि ये ऑडियंस जो है ये आपकी पहली ऑडियंस है या जो आप आपकी रिक्वायर्ड ऑडियंस है जिसमें आप जो जो भी फीचर्स देखना चाहते हैं उस तरह के लोगों से मिलते जुलते हैं। इनके इंटरेस्ट जो हैं वो कमोबेश वही होंगे जो आपकी पहले ऑडियंस जो आप सिलेक्ट कर चुके हैं या जिन पे ऐड चला चुके हैं, जिनके जैसे लोग आप ढूंढ रहे हैं, कमोबेश इनके जो फीचर्स हैं वो वही होंगे। तो ये आप लुक अलाइक ऑडियंस भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आगे हमारे पास सेव्ड ऑडियंस, जिसका मैंने आपको बताया है कि ये चार मेरे पास ऑप्शन है, मैंने सेव की हुई है। तो सेव करना है, एक कॉम्प्रिहेंसिव इसका प्रोसेस है। आप सारे प्रोसीजर्स को सिलेक्ट करके फाइनल करके सेव करके अपने पास रख लेते हैं। अब आपने अगर उसको एक्सीडेंटली भी ऑन करना है, कभी आपको इमरजेंसी में ऐड ऑन करना पड़ जाता है, तो आपको ये नहीं होगा कि बैठ के आपको डिटेल और, और जो ऑडियंस है आपकी उसको टारगेट करना पड़ेगा, क्योंकि डिटेल जब हम टारगेटिंग करते हैं तो उस पर हमें काफ़ी टाइम लग जाता है।
तो अगर आप इन हरी आप अपना ऐड ऑन करना चाहते हैं तो आप पहले ही अपनी कोई भी जितनी भी तरह की आपने बना के रखनी है आप अपने ऑडियंसेस बना के यहाँ सेव करके रख लें और फिर उसको आपने जस्ट अटैच करना होता है। ऑलरेडी वो बनी होती है, उसको आपने अटैच करना होता है और आपने अपने ऐड को ऑन कर देना होता है। जैसे कि मैं आपको ये बताऊं, मैंने एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के लिए जो है वो ऐड चलाया और ये एक ब्रॉड मैच था और ये उनकी तरफ से डायरेक्शन थी कि जी ब्रॉड मैच में ही होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने क्या ऑडियंस का नाम सेलेक्ट किया और ये साइज़ जो है ये हम खुद सेलेक्ट नहीं करते हैं, ये हमारी सिलेक्शन की बेस के ऊपर जो है वो फिर बन के आता है हमारे पास साइज़ कि हमने किस तरह की ऑडियंस, कितने एरियाज सेलेक्ट किए हैं, उसके अंदर क्या-क्या इंटरेस्ट रखने वाले लोग सेलेक्ट किए हैं। तो वहाँ पे हम जब ये सारी सिलेक्शन करते हैं तो फिर ऑडियंस का साइज़ जो है Facebook आपको खुद ब खुद देती है कि जी ये अब आपके ऑडियंस का साइज़ बनेगा, इतने लोगों को जाके हिट करेगा आपका ऐड। तो इसमें आपको थोड़ा सा दिखाती जाऊँ मैंने कौन-कौन से एरियाज़ को सिलेक्ट किया। मैंने मेन सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान जो थी उनको सिलेक्ट किया और उसके आगे आपका जब आप लोकेशन ऐड कर रहे होती हैं तो ये आप देख रहे होंगे प्लस ट्वेंटी फाइव एम आई, तो ये एरिया है कि आप इतने माइल्स फैसलाबाद के गिरदो नवाह में जो है वो आप इतने माइल्स का एरिया भी सिलेक्ट करेंगे, वो एक्सटेंडेड एरिया होगा। फैसलाबाद मेन सिटी तो सिलेक्टेड है, उसकी विसिनिटी में 25 माइल्स तक का भी एरिया उसके इर्द गिर्द का सिलेक्ट होगा। इसी को ही अगर आप देखें गुजरांवाला में मैंने आगे जाके प्लस टेन माइल्स है, तो यहाँ पे मैं नहीं चाहती थी कि 25 माइल्स हो, तो मैंने इसको कम करके 10 माइल्स कर दिया। हाफिजाबाद है उसमें भी 10, किसी में 20, किसी में 25, तो इस तरह से आप देख सकते हैं। एज क्या सिलेक्ट की है मैंने, एटीन से लेके 35 तक की सिलेक्ट की है, क्योंकि ये एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो डिजिटल मार्केटिंग की दे रहा है ट्रेनिंग्स, तो ज़्यादातर लोग जो हैं इस एज ब्रैकेट के इंटरेस्टेड होते हैं। और फिर मैंने आगे ये डिटेल्ड टारगेटिंग की है जिसमें मैंने जाके एक एक कोर्स को पकड़ा है और उसके कीवर्ड्स को लिया है और उसको फिर मैंने जाके सर्च किया है और वो मैंने ऐड करती गई हूँ, लोग ऐड करती गई हूँ। दस के करीब वो लोग कोर्सेज ऑफर कर रहे थे और उन कोर्सेज के फिर मैंने कोई दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह कीवर्ड्स जो हैं वो ऐड किए हैं, इंटरेस्ट वाले लोग ऐड किए हैं। अब इसमें ये मुझे ये ऑलरेडी सेव्ड ऑडियंस है, इसमें मुझे एडिट का भी ऑप्शन दे रहा है कि अगर आप इसमें अभी कुछ चेंज भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। यहाँ से मैं आपको जी यहाँ से आप क्रिएट न्यू भी कर सकते हैं ऑडियंस, अगर आपने नई ऐड करनी है तो आप न्यू भी क्रिएट कर सकते हैं। बल्कि मैं आपको बाहर जाके Creating Audience पे जाके ही दिखा देती हूँ। सेव्ड ऑडियंस में ये आ गया मेरे पास। तो यहाँ पे हम नाम देंगे और यहाँ पे आप कुछ भी नहीं दें, ये इतना ज़रूरी नहीं है। नीचे आप आ जाते हैं तो आप यहाँ पे लोकेशन सेलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे आप देखें, आप, आप कराची लिखते हैं फ़र्ज़ करें, जिस तरह से मैंने सिलेक्ट की हुई थी अपनी ऑडियंस, तो यहाँ से मैंने कराची सिलेक्ट किया और जो एरिया मैंने चेंज किया है वो यहाँ से आपको उसका ऑप्शन देता है कि उसका रेडियस में आप उसको बढ़ा सकते हैं, आप उसको कम कर सकते हैं। जैसे आपने देखा कि मैंने बाज़ जगह पे कम किया हुआ था और बाज़ जगह पे ज़्यादा किया हुआ था, तो उसको कम और बढ़ाना है, जैसे भी आपने करना है वो कर लें। इसी तरह से एज ब्रैकेट आपने क्या सिलेक्ट करनी है ये इंटायरली डिपेंड करता है कि आप अगर तो आप अपना कर रहे हैं तो आपको फेयर इनफ आइडिया होगा कि आपकी टारगेट ऑडियंस है वो किस एज की हो सकती है, क्योंकि आपने उस पर रिसर्च किया होगा। अगर आपकी कंपनी का है तो आ, किसी कंपनी का कर रहे हैं या किसी कस्टमर का, क्लाइंट का कर रहे हैं आप, तो ये आपको पहले उनसे इन्फॉर्मेशन पे लेनी होगी, ठीक है। जब भी हमने किसी का बिजनेस हैंडल करना है और उसको प्रमोट करना है, स्पेशली पेड Ads के थ्रू, क्योंकि पेड Ads में हम पैसे दे रहे होते हैं, ये फ्री का काम नहीं होता कि हम अपने अंदाजे लगाने में ही अगले बंदे का इतना पैसा उड़ा दें। तो उसमें हम क्या करते हैं कि अगर तो वो बिजनेस नया है तो फिर भी थोड़ी बहुत रिसर्च तो उसके पीछे मौजूद होती है, लेकिन अगर बिजनेस नया है तो ओनर को शायद बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं होगा और वो भी चाहेगा कि थोड़ा सा ट्रायल के थ्रू हम देख लें, कुछ दिन ऐड चला के देख लें कि हमारे ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं। लेकिन अगर बिजनेस जो है वो थोड़ा पुराना है तो उसका जो भी ऑनर होगा वो आपको खुद बताएगा। इसमें कुछ क्वेश्चंस आपने पूछने होती हैं जब भी ऐड ऑन करना कि जी आपका बजट क्या है, वो आपको बजट बताएगा, क्योंकि इसमें ऐड में हमने बजट लगाना होता है। और फिर आपकी टारगेट ऑडियंस क्या है, उनके इंटरेस्ट क्या है, उनका एज फैक्टर क्या है, उनकी लोकेशन क्या है, ये चीज़ें पूछनी है। और अगर आप प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं तो फिर आपने ये भी पूछना है कि आपकी हॉट सेलिंग या बहुत ज़्यादा सेल होने वाली प्रोडक्ट्स कौन सी हैं, क्योंकि सबसे पहले हमारी स्ट्रेटजी ये होती है कि जो रनिंग में जा रही है हमारी प्रोडक्ट या सर्विस, सबसे पहले हम उसको प्रमोट करें, क्योंकि उसको प्रमोट करना जो है वो आसान होता है। तो ये कुछ चीज़ें थी। नीचे हमारे पास फिर डिटेल्ड टारगेटिंग आ गई है। यहाँ पे आप लैंग्वेजेस भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ऊपर हमने कंट्री कोई और सिलेक्ट किया, यहाँ पे अभी तो हमने पाकिस्तान को किया हुआ है ना, अगर हम कोई और कंट्री सिलेक्ट करें और वहाँ की नेशनल लैंग्वेज कुछ और हो, हमारी टारगेट ऑडियंस उस लैंग्वेज को जानती हो, तो आप उसको भी चेंज कर सकते हैं, उसकी लैंग्वेज को ऐड कर सकते हैं। फिर आगे आपके पास यहाँ पे इंटरेस्ट आ गया, जिस तरह से मैं इधर लिख दूँ डिजिटल मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग। तो अब हम देखेंगे कि अ, सबसे पहले हमने देखना है कि डिजिटल मार्केटिंग तो बहुत सी चीज़ें आ रही हैं, लेकिन हमने लेना क्या है। जैसे अभी हम सामने ही देखें तो हमारे पास एक आ रहा है इंटरेस्ट और एक आ रहा है जॉब टाइटल। तो इंटरेस्ट डिजिटल मार्केटिंग में रखने वाले आपके जैसे मेरे जैसे बहुत से लोग होंगे जिनका इंटरेस्ट है, जो सीखना चाहते हैं, जो इसमें काम करना चाहते हैं, लेकिन वो कहीं पे जॉब नहीं करते हैं। वो अब भी सीखेंगे, उसके बाद वो काम करना स्टार्ट करेंगे, या ऑलरेडी वो अपनी स्टडीज कर रहे हैं या कोई और जॉब कर रहे हैं, उसके साथ साथ वो सीखना चाहते हैं। तो इंटरेस्ट रखने वालों को आपने टारगेट करना है या आपने डिजिटल मार्केटिंग की जॉब जो कर रहे हैं, जॉब टाइटल जिन्होंने अपना Facebook पे मेंशन किया हुआ है कि we are working as digital marketing strategist या डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट, आपने उनको टारगेट करना है। यहाँ से ये आपने डिसाइड करना है। अब जिस तरह से मैंने आपको बताया कि मैं एक इंस्टीट्यूट के लिए चला रही थी जो कि ट्रेनिंग्स दे रहे हैं डिजिटल मार्केटिंग में, तो उनके लिए तो ये प्रेफरेबल था कि वो डिजिटल मार्केटिंग इंटरेस्ट वालों को टारगेट करें, क्योंकि जॉब टाइटल वाले तो ऑलरेडी वो they are into this field, वो एक्सपर्टीज भी कुछ रखते हैं, तो बेसिक लेवल की ट्रेनिंग्स वो नहीं लेंगे। तो इसके लिए हम जो है वो यूँ ट्रेनिंग को सिलेक्ट कर लेंगे, इंटरेस्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाह रही हूँ। जो मैंने आपको दिखाया कि मेरी ऑडियंस थी वो एट फिगर थी, वो मिलियन में बिलियन में जा रही थी, और वो इस वजह से थी क्योंकि वो मैंने ब्रॉड रखी थी। अब इसको अगर आपने कम करना है, स्पेसिफिक करना है अपनी ऑडियंस को, जैसे मैंने स्टार्ट में बताया कि जितनी ऑडियंस आपकी कम सिलेक्टेड होगी ना, उतनी वो क्वालिटी लीड्स लेके आएगी, उतना ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी उस चीज़ की, उस इंटरेस्ट की लोगों में, लोगों के माइंड में, वो जानते होंगे या वो करना चाहते होंगे उतना ईगरली। जितने कम लोग होंगे उतनी क्वालिटी लीड्स होंगी। तो उसके लिए अपनी ऑडियंस के साइज को कम करने के लिए हमें नैरो करना पड़ता है ऑडियंस को। यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं, अगर मैंने ब्रॉड ऑडियंस रखनी है ना तो मैं नैरो ऑडियंस को कभी भी यूज़ नहीं करूँगी, लेकिन अगर मैंने अपनी ब्रॉड ऑडियंस नहीं रखनी है तो फिर मैं नैरो ऑडियंस में जाऊंगी। अदरवाइज मैं यहाँ पे दोबारा जाके अपना कोई भी कीवर्ड टाइप करूंगी या मैं इधर सजेशंस में आ जाऊंगी। और सजेशंस का जो ऑप्शन है ये भी हम जब ऑलरेडी कुछ ना कुछ सिलेक्ट कर चुके होते हैं, जैसे मैंने डिजिटल मार्केटिंग सिलेक्ट की है, उसके बाद ही आपको सजेशन देता है और ये फिर रिलेटेड सजेशंस देता है। ये रेपिटेटिव नहीं होती कि दोबारा से लिख दे डिजिटल मार्केटिंग, ये फिर उससे रिलेटेड कीवर्ड्स आपको देगा। और जिस तरह से हमने देखा, हमने इंटरेस्ट को किया था सिलेक्ट, तो आगे ये दे रहा है कि ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग। अब ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग क्या है, डिजिटल मार्केटिंग का ही दूसरा नाम है, उसी से रिलेटेड है। सोशल मीडिया मार्केटिंग है तो ये भी जो है वो डिजिटल मार्केटिंग की ही एक ब्रांच है जिसमें हम सोशल मीडिया पे रहते हुए अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करते हैं, मार्केटिंग करते हैं। तो इस तरह से मैं सिलेक्ट करती जाऊंगी और आगे सजेशंस आती जाएंगी, सिलेक्ट करती जाऊंगी और आगे सजेशन आती जाएंगी। उसको आप क्लिक करें, ये आपको और दे देगा। अब ये सोशल मीडिया ऑनलाइन मीडिया दी है, ये कीवर्ड्स डिफरेंट हैं क्योंकि ये कीवर्ड्स की बेस पे करता है टारगेटिंग, इसलिए वो डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स देगा, हम सिलेक्ट करते जाएंगे। लेकिन अगर मुझे ये नहीं करना और ये अगर मैं सिलेक्ट करती जाऊंगी जैसे मैं अभी कर रही हूँ, प्रैक्टिस के सजेशंस निकाली और उसमें रिलेटेड कीवर्ड्स को मैंने टारगेट किया, तो फिर मैं एक ब्रॉड ऑडियंस की तरफ ही जा रही हूँ। अगर मैंने नैरो करना है तो फिर मैं नैरो ऑडियंस को क्लिक करूंगी। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है जहाँ मेरा कर्सर है, एंड मस्ट ऑल्सो मैच, यानी कि ये तो कंडीशंस हों ही उस बंदे में जिसको मैंने अप्रोच करना है, लेकिन उसके अलावा अलावा किस चीज़ का कौन से करेक्टरिस्टिक्स हों, उसका इंटरेस्ट और क्या हो। फर्ज करें मैं सोशल मीडिया मार्केटिंग लिख देती हूँ, जी, तो अब ये राइट साइड पे आप देखिएगा, जब हमने डिजिटल मार्केटिंग लिखा तो हमारी ऑडियंस का साइज बहुत ब्रॉड आ रहा था, लाइक फाइव सिक्स फिगर्स में आ रहा था। लेकिन जैसे ही मैंने उसको नैरो डाउन किया, अब डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्ट रखने वाले उन लोगों तक ही मेरा ऐड पहुंचेगा जो कि सोशल मीडिया मार्केटिंग करते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप देख रहे होंगे कि डेमोग्राफिक्स में जाके उसने जॉब टाइटल्स को सिलेक्ट किया है। अब उन लोगों को मैंने टारगेट करना है जो सोशल मीडिया मार्केटिंग कर रहे हैं और उनका इंटरेस्ट है डिजिटल मार्केटिंग में, यानी डिजिटल मार्केटिंग एक बड़ा स्फीयर है और उसका एक पार्ट है सोशल मीडिया मार्केटिंग, तो उसके सिर्फ एक पार्ट को ही हम जो है वो कर रहे हैं टारगेट। ये चीज़ है, यहाँ से हमारी ऑडियंस जो है वो नैरो डाउन हो जाती है। और अगर हमने ये चीज़ सिलेक्ट नहीं की, हमने यहाँ पे दो कंडीशंस दी, एक तो सोशल मीडिया मार्केटिंग के वो बंदा जॉब कर रहा हो या उसको इंटरेस्ट हो, और दूसरा वो डिजिटल मार्केटिंग में हो। अगर मैं इसको हटा दूंगी तो फिर अब हमारा ऑडियंस का साइज देखिए आप, ये मिलियंस में चला गया है। और अब डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्ट रखने वाले हर बंदे को जो है ना वो ये ऐड शो होगा। और ये हम इसलिए नहीं करते क्योंकि ये वेस्टेज ऑफ मनी होती है। डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्ट रखने वाला हर बंदा जो होता है वो आपको कांटेक्ट बैक नहीं करता, क्योंकि वो मेंटली रेडी नहीं है अभी कुछ सीखने के लिए। हाँ, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन जो उसको नज़र आ रही है सोशल मीडिया पे या इंटरनेट पे, वो उसको शायद अब्जॉर्ब कर ले, कुछ कुछ नहीं करे, लेकिन फर्दर वो इंटरेस्टेड नहीं है एडवांस लेवल का जाके सीखने में या काम करने में। तो ये थी हमारी ऑडियंस किस तरह से क्रिएट होती है, ये उसके सारे मैंने आपको फीचर्स बता दी। और जब वो क्रिएट हो जाएगी तो वो उसको हम सेव करेंगे एंड पे, तो वो यहाँ अपीयर होगी, और जितनी ज़्यादा फिर आपने बनाई होगी वो सारी यहाँ पे अपीयर होना शुरू हो जाएंगी। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है बिलिंग एंड पेमेंट। जी, यहाँ पे आपको आपकी बिलिंग की हिस्ट्री सारी नज़र आ जाएगी कि आपको कौन कौन सा ऐड चला, ट्रांजैक्शन आईडी में बता देंगे वो आपको कितनी अमाउंट का चला, ये जिस तरह से मैंने ऐड चलाया था जो मैंने बताया ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का, पेमेंट मेथड क्या था, ठीक है, ये मैंने प्रीपेड बैलेंस के थ्रू किया हुआ है। पहले मैं फंड्स ट्रांसफ़र करती हूँ अपने इस Ad Account में और उसके बाद फिर वो ऐड चलता है और वो कंज्यूम होते रहते हैं। अच्छा, पेमेंट का स्टेटस क्या है, मंथ एंड पे पेड है सारा, क्योंकि मेरा प्रीपेड था इस वजह से। ये वैट इनवॉइस आईडी आ जाएगी और एक्शन अगर आपने इनको डाउनलोड करना है अपनी इनवॉइसेस को तो वो आप कर सकते हैं। ये आपकी सारी पेमेंट एक्टिविटी आपको यहाँ नज़र आ जाएगी। आपका प्रीपेड बैलेंस आपके Ad Account में अभी कितना पड़ा हुआ है वो नज़र आ जाएगा। अगर आपने कोई फंड्स अभी ऐड करने हैं तो वो नज़र आ जाएगा आपको यहाँ पे ऑप्शन, और आप उसको क्लिक करेंगे और आगे जाके आप, अब मैं चाहती हूँ अगर थ्री थाउजेंड जो है वो मैं ऐड कर दूँ तो मैं, मेरे ये दो कार्ड्स अटैच हैं, मैं इसमें से कोई भी जाके अपना सिलेक्ट करूँगी और नेक्स्ट करूँगी और वो मुझसे अपना पिन मांगेगा जो मैंने आपको बताया अभी सीवीपी, वो पिन मांगेगा, उसके अलावा वो कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मांगेगा, वो पिन मांगेगा। मैं जैसे ही ऐड करूँगी वो ट्रांसफ़र का बटन आएगा मेरे पास, एक्टिव होगा, मैं उसको क्लिक करूँगी और वो ट्रांसफ़र हो जाएंगे मेरे पास। जी, अब हम आ जाते हैं अपने Ad Account की सेटिंग में। यहाँ तक अगर किसी को कुछ समझ नहीं आया तो काइंडली आप क्वेश्चंस कर सकते हैं, ताकि मुझे भी आइडिया हो कि किस तरह से फ्लो हमारा चल रहा है। Is it easy for you to understand as a newbie और नॉट? अच्छा, यहाँ पे हमारे पास कुछ Ad Account की सेटिंग्स आ जाती हैं, जिसमें से हम सारी तो नहीं करते, कुछ चीज़ें चीज़ें सी हमारे पास हैं। जिस तरह से आप ये देख रहे हैं बहुत ये इरेलीवेंट है हमसे। Ad Account रोल्स आ गया, जिस तरह से पेज रोल्स होता है और हम वहाँ पे जाके देखते हैं कि किसी को क्वेश्चन तो नहीं आया वो।
क्वेश्चन था, मैंने आंसर कर दिया चैट में।
जी ठीक है, ठीक है जी। सुपर ऑडियंस मैं फिर दोबारा से बताती चलूँ, मैंने एक ऑडियंस क्रिएट की थी और उसका नाम मैंने रखा था, तो नेम आप कुछ भी रख सकते हैं उसका। जिस तरह से पेज रोल्स होते हैं हमारे पास और वहाँ पे हम अपने पेज को मैनेज करने की एक्सेस देते हैं, इसी तरह ये Ad Account रोल्स है। यहाँ पे मेरे Ad Account को कौन मैनेज कर सकता है उसकी मैं एक्सेस दूंगी। अब जब कोई भी क्लाइंट जिसने अपने Ads रन करवाने होते हैं, प्रमोट करवाना होता है अपना पेज, तो वो आपको जब अपने Ad Account की एक्सेस देगा तो वो यहाँ से देगा। यहाँ से मैं अपने Ad Account में ऐड पीपल कर सकती हूँ। मैं यहाँ पे जाके क्लिक करती हूँ और आपको उसका जो है नाम, अगर वो आपकी फ्रेंड लिस्ट में है तो आपको उसका नाम देना पड़ेगा या ईमेल एड्रेस जो है वो आपको देना पड़ेगा, कंफर्म करेंगे। और यहाँ से ये टाइप्स ऑफ एक्सेस है, जो कंट्रोल है, टाइप ऑफ कंट्रोल या एक्सेस, आप उसको अपने Ad Account का एडमिन बनाना चाहते हैं या सिर्फ एडवर्टीजमेंट तक रखना चाहते हैं या उसको सिर्फ एनालिसिस तक रखना चाहते हैं। अगर तो आप एज ए एनालिस्ट देंगे तो आप उसको देखेंगे, ये एक्सेस देंगे कि आप मेरे Ad Account को सिर्फ व्यू कर सकते हैं और जो भी उसका एनालिसिस है, जो भी एनालिटिक्स हैं वो आप नोट करें, ट्रेंड्स नोट करें, उसकी बेसिस पे आप एनालिसिस करें। एडवर्टाइजर का देंगे तो आप उसको ये एक्सेस देंगे कि आप प्रॉपर एड रन कर सकते हैं, कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं, उसके एड सेट और Ads बना सकते हैं। और एडमिन लेवल पे देंगे तो फिर आप उसको हर किस्म की एक्सेस दे देंगे जिसमें वो मेरी तरह किसी और को ऐड भी कर सकता है और आपके Payment Method ऐड कर रहा है, हर चीज़ वो कर रहा है, उसको हर तरह का जो एडमिन लेवल का एक्सेस मिल जाएगा उसको।
जी, ये भी एक ऑप्शन है, लेकिन हम यूजुअली इसको टच नहीं करते, ये ऑटो ही उठा लेता है एडवांटेज प्लस शॉपिंग कैंपेन में, और हमें इसको इसमें कोई सेटिंग करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती है। ये हमारे पास आ गए हैं ऑल टूल्स। दोबारा से जा जी, अब यहाँ पे भी काफ़ी डिटेल्स हैं। एड मैनेजर है, एड मैनेजर को हम डिस्कस कर रहे हैं, Ad Account की सेटिंग हम अभी देख रहे हैं। इवेंट्स मैनेजर है, ये थोड़ा सा एडवांस लेवल पे चला जाता है, जिसमें जाके हम पिक्सल्स वगैरह अटैच करते हैं अपनी वेबसाइट के साथ, ताकि अगर हमारी ई कॉमर्स की वेबसाइट है और वहाँ पे सेल्स हो रही हैं तो उनका डाटा जो है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो, पिक्सल जो है वो हमारा डाटा रिफ्लेक्ट करें। या अगर हमने अपनी, जिस तरह से लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि हम अपना एक शॉप क्रिएट करते हैं, यहाँ पे स्टोर बनाते हैं Facebook पे, तो उसमें हम जब प्रोडक्ट्स को अपलोड करते हैं, उनके कैटलॉग्स बनाते हैं, उसको डील करने के लिए ये इवेंट्स मैनेजर हमारा आ जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन मैंने ऑडियंसेस का बता दिया आपको। बिजनेस सेटिंग देख लेते हैं, एड्स रिपोर्टिंग भी देख लेते हैं। एड्स रिपोर्टिंग आई गेस हमने डिस्कस कर लिया है। बिजनेस सेटिंग में हम जाते हैं तो हमने यहाँ पे अपना Business Manager अकाउंट, जितने भी मेरे पास Business Manager अकाउंट क्रिएटेड हैं या मेरे पास जिनकी एक्सेस है, वो सारे यहाँ पे मौजूद हैं। तो अगर मैंने अपने किसी भी क्लाइंट के Business Manager से जाके आगे Ads रन करने हैं तो Business Manager में आगे हमारे पास मेटा बिजनेस स्वीट भी आ जाता है, जिसमें हम मैनेज भी करते हैं और Ads भी रन करते हैं, ईच एंड एवरीथिंग वहाँ पे आ जाती है।
चलो,
तो वो चीज़ अगर मैंने जी आ, कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
सर्दी बहुत है। सवा सात बजे हुमायूं आएगा तो ये अभी खाना। हुमायूं ने भी सुबह से ही खाया है।
जी, किसी का क्वेश्चन नहीं है, आप बात कर रहे हैं कोई?
प्लीज सारे लोग माइक अपना ऑफ कर दें। अगर कोई आपका सवाल है तो फिर आप यहाँ पे पूछ लें, अदरवाइज माइक ऑफ कर दें प्लीज।
जी, तो मैं ये बता रही थी कि हम Business Manager वो वाला सिलेक्ट कर लेंगे और फिर वहाँ पे फर्दर जाके हमने जो भी काम करना होगा वो करेंगे। अभी जैसे मेरा एक Business Manager सिलेक्टेड है जिसमें मैं काम कर रही हूँ, लेकिन अगर मैं उसको स्विच करना चाहती हूँ तो मैं वहाँ पे जाके क्लिक करूँगी और मेरे पास वो Business Manager जो है वो ओपन हो जाएगा। और फिर उसके आगे सारी वही डिटेल्स जो अभी हमने डिस्कस किए, जितने भी ऑप्शंस आ रहे थे वो सारे फिर उसके पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। अच्छा, इसमें फर्दर मैं आगे आपको बताती चलूँ, अभी मैंने ये बिजनेस सेटिंग्स में आई हूँ तो यहाँ से भी मैं चेंज कर सकती हूँ अपना बिजनेस अकाउंट जो है वो हमें यहाँ से भी चेंज कर सकती हूँ। एक तो मैंने आपको जो जाके मेन जितने मेरे पाँच छः नज़र आ रहे थे मैंने स्विच किया, एक आप यहाँ से भी स्विच कर सकते हैं।
यहाँ से स्विच करने के बाद अब पीपल आ गए। अगर आपने किसी को ऐड करना है अपने इस Business Manager में, लास्ट हम देख रहे थे Ad Account का, यहाँ पे अगर आपने Business Manager में किसी को ऐड करना है, ऐड पीपल पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, आपके पास ऑप्शन आएगा, आप उनका ईमेल आईडी या नाम देंगे और ये आपके पास ईमेल आईडी का एक्सेस आ गया। आप मेरा या किसी का जिसको भी आपने इनवाइट भेजनी है उनके ईमेल आईडी में जाएगी। अगर आप ईमेल एड्रेस दे रहे हैं उनके इनबॉक्स में आपकी रिक्वेस्ट जाएगी जो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स वो एक्सपायर हो जाएगी। उनको उससे पहले वो लिंक ओपन करके उसको क्लिक करके ज्वाइन करना होगा और आपको उनको बताना होगा कि आपके ईमेल आईडी पे मैंने ये रिक्वेस्ट सेंड कर दी है, आप एक्सेप्ट कर लें, और वो एक्सेप्ट कर लेंगे तो उनके पास ये सारी एक्सेस आ जाएगी। इसी तरह आगे पार्टनर का ऑप्शन है। पार्टनर में ये है कि मेरे पास एक्सेस आ गई है, मैं अपने साथ किसी को मिला के एक्सेस दे के मैनेज करवाना चाह रही हूँ, या कोई ओनर भी है जिसका अपना पेज है वो मुझे पार्टनर बना के अपने एक्सेस मैनेज करवाना चाह रहा है, पेज मैनेज करवाना चाह रहा है, तो वो यहाँ से मुझे ऐड कर लेंगे। सिस्टम यूज़र में जो है ये एक ऑप्शन स्पेसिफिकली उनके लिए है जिन जिन्होंने कोई ऐप्स अपनी सिंक्रोनाइज की होती हैं Facebook के साथ, ठीक है। ऐप के थ्रू आप अपनी ऑडियंस लेके आ रहे हैं या ऐप के थ्रू कोई भी आपका एक्शन परफॉर्म हो रहा है तो उसको सिंक्रोनाइज जो करते हैं वो फिर सिस्टम डेवलपर को जो भी आईटी का पर्सन है आप उसको यहाँ पे ऐड करते हैं और आप उसको कहते हैं कि जी आप मेरी ये चीज़ मैनेज करें, मेरी ऐप को मैनेज करें, जो कॉन्फ़िगर करें या ऑलरेडी कॉन्फ़िगर है, सिंक्रोनाइज्ड है, तो उसको जो भी आगे उसके प्रोसेस है वो परफॉर्म करें। यहाँ पे आगे हमारे पास पेजेस आ गए। पेजेस हम देख लेते हैं कि हमारे Business Manager में कितने पेजेस हैं। तो अभी मैंने क्योंकि ये वर्चुअल ट्रेनिंग्स का Business Manager ओपन किया है और इसमें मेरे पास वर्चुअल ट्रेनिंग का ही एक पेज है, लेकिन अगर मैं अपना ओपन करूं तो हो सकता है कि बहुत से क्लाइंट हैं जो जिन्होंने अपने Business Manager क्रिएट नहीं किए होते और वो मुझे मेरे Business Manager में ही बोलते हैं कि आप अपना पेज अटैच कर लें और यहाँ से ही Ads रन कर दें। तो मैं अपने Business Manager में जो है क्लेम कर लेती हूँ उनका पेज और फिर उसके बाद मैं उनको अपने ही Business Manager के Ad Account में जा जाके वहाँ से मैं अपने Ads रन कर, करती हूँ और जितनी भी कैंपेन्स उन्होंने अपनी क्रिएट करनी होती है वहाँ से करती हूँ और वहाँ से उनको लीड्स वगैरह ला के देती हूँ। अब यहाँ पे भी हमारे पास आ गया कि पेज कौन सा है हमारा अटैच है। अगर आप उसको रिमूव करना चाहें या आप उसको व्यू करना चाहें आप वो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने वही पहले वाला ऑप्शन आ गया ऐड पीपल पार्टनर वाला आ गया और ऐड पीपल यहाँ पे आप उनका Facebook का आईडी दे दें और उनको फिर आप रिक्वेस्ट सेंड कर दें। यहाँ से आप जो है एसिड एसिड जो भी आपने ऐड करना है। अब एसिड क्या ऐड करने के हाँ, तीन ऑप्शन है हमारे पास कि ऐड अ पेज, अगर एक पेज ऑलरेडी किसी क्लाइंट ने क्रिएट किया हुआ है, उसका रनिंग में है या अभी उसने न्यूली क्रिएट किया है और वो आपको चाहता है कि वो आप अपने Business Manager में या उसके ही Business Manager में, अच्छा, यहाँ ना मैं बात काट रही हूँ और मैं एक चीज़ आपको बता रही हूँ, बहुत से लोगों का Business Manager क्रिएट नहीं हुआ होता जब उन्होंने नया काम स्टार्ट किया होता है और उनको नहीं समझ होती कि Business Manager अलग से क्रिएट करना है। तो स्टार्ट में मैंने आपको बताया कि पर्सनल एड मैनेजर से वो भी मैनेज हो जाते हैं एड्स, तो वो पर्सनल एड मैनेजर से एड्स को रन कर रहे होते हैं या करवा रहे होते हैं, या वो नए होते हैं उनको आइडिया नहीं होता। तो जब वो हमें अप्रोच करते हैं तो हम उनको बताते हैं कि the most professional way is to create a business manager account. तो वो हमें कहते हैं कि हमें नहीं पता किस तरह से होना है, तो आप क्रिएट कर दें। तो आप उनके बिहाफ पे भी क्रिएट करते हैं और फिर उनके पेजेस को अटैच करते हैं। तो दोनों केसेस में अगर उसने Business Manager क्रिएट किया हुआ है तब भी, और अगर आपने उसके बिहाफ पे क्रिएट किया तब भी पेजेस अटैच करने हैं। तो कौन सा पेज है, अगर तो ऑलरेडी क्रिएटेड पेज है तो ऐड अ पेज हम करेंगे। अगर हम आ, हमारे Business Manager में लाइक हमने उसके पेज की एक्सेस लेनी है तो हम फिर उसको रिक्वेस्ट करेंगे कि उस पेज की एक्सेस हम आपसे मांग रहे हैं तो आप उसकी एक्सेस हमें अलाउ कर दें। और अगर कोई पेज बना ही नहीं हुआ, आपने क्लाइंट का काम शुरू किया तो पहले आपने Business Manager बनाया तो उसके अंदर भी आपको पेज क्रिएट करने की ऑप्शन दी जाती है। अच्छा, आपको याद होगा एक तो मैंने स्टार्ट पे ये नाइन डॉट्स में बताया था ना कि यहाँ से पेज क्रिएट कर सकते हैं आप, नीचे ऑप्शन आ रहा था। एक आप यहाँ से भी पेज क्रिएट कर सकते हैं अंदर आके, और इसमें भी प्रॉपर वो जिस तरह से वहाँ पे सारे फंक्शंस हैं वो सारे फंक्शंस यहाँ पे आप सिलेक्ट करते जाएंगे और आगे आगे वो आपको ऑप्शन देता जाएगा और आप पेज क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। जिस तरह से मैंने ये पेज ऐड किया हुआ इसी तरह से मैं यहाँ पे और भी पेजेस ऐड कर सकती हूँ, और अगर मैं क्रिएट करना चाहूँ तो मैं क्रिएट कर सकती हूँ। यहाँ पे Ad Account जिसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इस अकाउंट का जो है वो Ad Account हमने क्रिएट इस इसलिए नहीं किया था क्योंकि इसको हमने डायरेक्ट पेज से प्रमोट किया था। मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि इसकी ऑडियंस बहुत ब्रॉड थी, तो क्योंकि हमने इस स्पेसिफाई नहीं करना था इस वजह से हमने इसको जनरलाइज ही रखना था, तो हमने उसको डायरेक्टली पेज से प्रमोट कर दिया, जो कि मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ। जैसे ही हमारे ये ऑप्शंस जो हैं ये हमारे गो थ्रू होते हैं तो फिर मैं आपको बताती हूँ। तो आगे बाकी यही चीज़ें हैं। Business asset group, business asset क्या है, वही आपके पेजेस हैं। अगर वो ग्रुप की शक्ल में आप उनकी ग्रुपिंग करना चाहते हैं, उनको अटैच करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पे जाएंगे। अगर कोई ऐप्स आप इसके साथ अटैच करना चाहते हैं, बिजनेस अकाउंट में अटैच करना चाहते हैं अपनी ऐप्स, तो वो यहाँ पे Instagram का अकाउंट अटैच करना है, कॉमर्स अकाउंट है या अपने व्हाट्सएप का अकाउंट जो भी है। आगे ये थोड़ी सी एडवांस लेवल की चीज़ें हैं। डेटा सोर्सेज, ये वही पिक्सल्स और कैटलॉग्स वगैरह आ जाते हैं। इवेंट्स क्रिएट करते हैं हम, इसमें कोई इवेंट हैपन हुआ है तो उसकी ट्रैकिंग है, कन्वर्जन ट्रैकिंग आ जाती है हमारे पास। और बस ये चीज़ें इंटीग्रेशंस हैं, बिलिंग एंड पेमेंट्स हम कर चुके हैं। अभी मेरे ख्याल में हम चलते हैं।
हमारा हमारा सेशन खत्म होने लगा है पाँच मिनट के अंदर।
आ, फिर हम ऐसा करते हैं कि हम पेज से और Ad Account से जो भी जी चलिए मैं आपको पेज से जो है ना वो मैं आपको बता देती हूँ किस तरह से करना है, और फिर बाद में Ad Account से जो है वो बाद में कर लेंगे।
छः छः मिनट आ रहे हैं, सॉरी छः मिनट आ रहे हैं।
तो ये मैंने अपने क्लाइंट का पेज ओपन किया और यहाँ पे स्टार्ट में ही आ रहा है हमारे, हमारे पास प्रमोट, या तो यहाँ पे प्रमोट लिखा हुआ आ जाएगा और या यहाँ पे एडवर्टाइज लिखा हुआ आ जाएगा आपके पास। ये अब वो प्रोसीजर है जिसमें हम Business Manager के अकाउंट के थ्रू नहीं आ रहे हैं। यहाँ से हम पेज से डायरेक्टली ऐड क्रिएट करेंगे। और हम गए, हमने देखा इसी जो मेरा ये क्लाइंट है इसी के हमने अकाउंट में जाके देखा कि Ad Account क्रिएट नहीं हुआ हुआ था, क्योंकि हमने Ad Account ही एड मैनेजर के थ्रू एड रन नहीं किया था। तो मैंने यहाँ से डायरेक्ट किया था, यहाँ पे जाके ऑटोमेटेड एड्स हैं, क्रिएट न्यू एड है, बूस्ट अ पोस्ट है और बूस्ट एंड Instagram पोस्ट है। अगर आपने Instagram की जी अच्छा मैं ये बताना भूल गई कि मेटा से ही हम Instagram के एड्स भी रन करते हैं। तो यही एक हमारे पास प्लेटफॉर्म है जिससे हम Facebook पे भी एड्स रन करेंगे और Instagram पे भी एड्स रन करेंगे। और ये आपने देख भी लिया कि अगर कोई पोस्ट वहाँ पे बूस्ट करनी है आपने तो वो यहाँ से आप आके Facebook के थ्रू, या आप अपना यूआरएल का link देख सकती हैं, Facebook के थ्रू आप आके यहाँ से जो है वो अपना, अगर आपका पेज link है ना Facebook के पेज के साथ Instagram का पेज link है, फिर तो बहुत ही ईजी है आपके लिए, आप डायरेक्ट उसको बूस्ट भी कर सकते हैं। और जब हम दूसरे तरीके से Ad Account में जाके अपना ऐड क्रिएट करेंगे तो फिर हम वहाँ पे प्रॉपर देखेंगे कि Instagram की कौन-कौन सी जगहों पे, रील्स पे या स्टोरीज पे या फीड में कहाँ पे जाके हमें ऐड रन करना है। जब हम पेज से ऐड रन करेंगे तो वो हमें इतने डिटेल में ऑप्शन नहीं देगा कि आप कहाँ कहाँ जाके एड्स रन करना चाहते हैं। और यही वो डिटेल्स हैं जिसके लिए मैं रिकमेंड कर रही हूँ कि प्रॉपर आप एक Business Manager अकाउंट बनाएं, उसके अंदर अपना Ads Account क्रिएट करें और उसके थ्रू अपने एड्स रन करें। तो यहाँ पे बूस्ट Instagram पोस्ट आ गया, यहाँ पे बूस्ट Facebook पोस्ट आ गया और यहाँ पे आ गया क्रिएट न्यू ऐड। तो अब हम यहाँ पे चलते हैं और कुछ चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पे, आ, हमें आसानी हो जाएगी जल्दी जल्दी। तो आ, सबसे पहले हमने अपना गोल जो है वो सिलेक्ट करना है कि हमारा गोल क्या है। तो ये कुछ गोल्स आ रहे हैं जिसमें आपने लीड्स लेके आनी है, मैसेजेस लेने हैं, मोर लाइक्स लेने हैं पेज पे या कॉल्स वगैरह लेनी है, इसके अलावा वेबसाइट पे विजिटर लेके आने हैं। तो फॉर एग्जांपल के मैं यहाँ पे गेट मोर मैसेजेस कर देती हूँ। अब वो मेरे क्लाइंट के पेज के अकॉर्डिंग ना वो ऐड प्रीव्यू देना शुरू हो गया। यहाँ पे आप देखिएगा ऐड प्रीव्यू दे, देना शुरू हो गया और जैसे जैसे मैं चीज़ें सिलेक्ट करती जाऊंगी यहाँ पे ऐड बनता जाएगा या प्रीव्यू में वो दिखाता जाएगा। अब नई चीज़ आ गई हमारे पास ऐड क्रिएटिव। अब उसने क्या किया है कि ऐड क्रिएटिव क्या होता है, वही चीज़ जो मैंने ऐड कॉपी आपको बताई कि यहाँ पे आपने कुछ लिखना है जो आपकी ऑडियंस को अट्रैक्ट कर सके या कन्विंस कर सके। मैं एक सर्विस बेचने जा रही हूँ, कनाडा का इमिग्रेशन वीज़ा है, जो मेरा क्लाइंट है वो डील करता है इमिग्रेशन सर्विसेज में, तो वो चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्यूरीज आएँ, मैसेजेस आएँ और लोग जो इंटरेस्टेड हैं वो ये सर्विस उससे बाय करें।
तो उसके लिए अभी तो क्योंकि ये हमने ऑटो बनाया पेज से, तो उसने जो पेज की डिस्क्रिप्शन थी वही उठा के यहाँ पे दे दी कि इमिग्रेशन कंसल्टेंट। अगर आप यहाँ पे कुछ और भी लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अपनी एड कॉपी प्रॉपर लिख सकते हैं। जैसे कि मैं जाऊँ चैट जीपीटी पर, मैं उसको बोलूँ कि मुझे एक एड कॉपी लिख के दें, आ, मैंने एड रन करना है अपने क्लाइंट के लिए जिसकी इमिग्रेशन की सर्विसेज हैं कनाडा के लिए, तो वो चैट जीपीटी आपको यहाँ पे अपनी एड कॉपी भी लिख के दे देगा। आप उसकी थोड़ी तराश खराश करने के बाद, उसको पढ़ने के बाद यहाँ पे वो लिख दें। उसके बाद आपने मीडिया सेलेक्ट करना है। मीडिया में क्या है, पिक्चर्स हैं या वीडियोस हैं आपके पास, तो मीडिया पे जाएंगे आप। इसमें ऑप्शन होते हैं कि आपके Ad Account में अगर कुछ पहले ही पड़ी हुई हैं पिक्चर्स तो वो उठा लेगा। अगर आपने पेज पे अपलोड की हुई हैं पिक्चर्स, जिस तरह से ये पेज पे पोस्ट अपलोड हुई है, यहाँ से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने Instagram से उठानी है या फ्री स्टॉक इमेजेस वगैरह उठाने हैं किसी वेबसाइट से, तो वो ये सारे ऑप्शंस देता है। अब मैं आती हूँ पेज पे वापस और मैं कोई भी एक सिलेक्ट कर देती हूँ। एक उसने ऑटो सिलेक्ट की हुई है और एक ये मैं कर देती हूँ, तो सिलेक्ट हो गई। ये दो इमेजेस आ गए उसके पास। अगर आप इसमें से एक जो है रिमूव करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके बाद एडवांटेज प्लस क्रिएटिव, ये मैंने बताया क्योंकि थोड़ी एडवांस लेवल है, ये फिर किसी नई क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे, इसको भी हम एज इट इज़ ही रहने देते हैं। Special ad categories, special ad categories में हमारे पास तकरीबन चार के करीब कैटेगरीज आ जाती हैं। अगर आप किसी आ, कोई हाउसिंग लोन ऑफ़र कर रहे हैं या आप कोई क्रेडिट कार्ड वगैरह या बैंक लोन्स जो है उसको कर रहे हैं या ऑफ़र कर रहे हैं, या कोई एम्प्लॉयमेंट का ऐड चला रहे हैं या कोई पॉलिटिकल ऐड चला रहे हैं, अपनी एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं पॉलिटिकल, उन सब चीज़ों के लिए स्पेशल ऐड कैटेगरी को हमने सेलेक्ट करना है। और क्यों करना है ये हमें आपको जब हम ऐड अकाउंट्स में जाके अपना प्रॉपर ऐड शेड्यूल करेंगे, क्रिएट करेंगे, वहाँ पे मैं आपको जाके बताऊंगी कि इसको सिलेक्ट करने के बाद कौन से ऑप्शंस हैं जो हमें अवेलेबल होते हैं और कौन से होते हैं जो अवेलेबल नहीं होते हैं। अब मैं यहाँ पे आई हूँ और यहाँ पे मैं ग्रीटिंग का मैसेज देना चाहती हूँ और अगर मैं चाहती हूँ कि स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चंस मैं लिख दूँ और उनके आंसर्स भी लिख दूँ, लाइक मैं ये प्रीव्यू आपके पास आ रहा है, अगर मैसेंजर में आके कोई आता है और उसको ये ग्रीटिंग मैसेज आता है, hi Catco HR please let us know how we can help you, अगर वो I am interested can you tell me more का को क्लिक करता है तो फिर मुझे इधर कोई इसका आंसर लिखना पड़ेगा और वो आंसर ऑटो चला जाएगा उसके पास, जो भी मेरा पोटेंशियल क्लाइंट या कस्टमर है जो मेरी सर्विसेज में इंटरेस्टेड है। इसी तरह फिर उसने पूछा कि व्हाट आर योर आर्ट्स, यहाँ पे क्वेश्चंस आप चेंज भी कर सकते हैं और आंसर्स अपनी मर्जी के भी दे सकते हैं। अब अगर मैं चाहती हूँ कि ये क्वेश्चंस मैं इसकी फैसिलिटी नहीं देना चाहती, मैं चाहती हूँ कि वो डायरेक्ट डायरेक्ट मेरे पास आए, वो सिर्फ ग्रीटिंग मैसेज जो ये वाला है ये उसको जाए, उसके बाद हमारी कन्वर्सेशन स्टार्ट हो जाए, वो जो भी क्वेश्चन करना चाहता है खुद करे, तो फिर मैं इसको रिमूव कर दूंगी, रिमूव ऑल कर दूंगी और ये ऑप्शन देगा मुझे कि आपके रिमूव हो गए।
उसके बाद मैं इसको यहाँ से सेव करूँगी, ग्रीटिंग मैसेज को सेव करूँगी यहाँ से, और ये भी सेव हो गया। उसके बाद मेरे पास ऑप्शन आता है कि मैं कहाँ कहाँ पे ऐड करना चाहती हूँ इसको। क्या मैं मैसेंजर पे लाना चाहती हूँ अपनी ट्रैफिक को, जो भी मैसेज सेंड करना चाहता है, या Instagram पे लाना चाहती हूँ, या व्हाट्सएप पे। तो मैं अगर मैसेंजर को जो है वो अनसेलेक्ट करके व्हाट्सएप को सिलेक्ट कर।